हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं pav bhaji ki recipe. तो आप सब लोग कैसे हैं प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है कमेंट ज़रूर करिए। और जो भी मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए हम यम्मी यम्मी pav bhaji ki recipe start करते हैं। तो सबसे पहले लेंगे एक कढ़ाई और उसमें थोड़ा सा तेल लेंगे और थोड़ा सा लेंगे बटर। उसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच जीरा ऐड किया है और इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लें। फिर हम इसमें एक कटा हुआ प्याज बारीक ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा एकदम डार्क फ्राई नहीं करना है, हल्का हल्का सा जो प्याज का जो कच्चापन है वो निकल जाए इतना फ्राई करना है। तो इस प्रोसेस को थोड़ा जल्दी करने के लिए मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ और इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लें। अगर आप लहसुन पे लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, अदरक डाल सकते हैं ओनली। उसके बाद मैं इसमें दो हरी मिर्च को बारीक काट के ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो ऐड करें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और हरी मिर्च को भी अच्छे तरीके से फ्राई कर लें हल्का हल्का सा। तो हरी मिर्च भी हमारी अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। अब इसमें हम दो बड़े टमाटर को ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से टमाटर को भून लेंगे हम। तब तक हमारा टमाटर गल नहीं जाता, तो उसके लिए हम थोड़ा सा नमक इसमें ऐड कर देंगे। और इसके बाद हम दो बड़े चम्मच इसमें pav bhaji मसाला ऐड कर देंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और इसमें पानी डाल के इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक कि हमारे जो टमाटर हैं वो गल नहीं जाते, अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। एक बार आप मेरी रेसिपी से pav bhaji ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो टमाटर को इसकी जो कलछी की सहायता से अच्छी तरीके से मैश कर लें। तो इसको मैं चलाते हुए टमाटर को भी मैश कर लूँगी। इसमें जो मैंने थोड़ा मोटा मोटा टमाटर को काटा था।
तो मसाले ना हमारे अच्छी तरीके से भुन गए हैं, ये देखिए एकदम अच्छी तरीके से। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे। कसूरी मेथी को अच्छे से मिला लेंगे, चला लेंगे। उसके बाद मैंने इसमें दो बड़े साइज़ के आलू उबले हुए ऐड किए हैं और और गोभी को उबाल लिया था मैंने और मटर भी उबली हुई ऐड की है। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला के थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे इसमें। और इसकी कलछी की सहायता से मैं इनको अच्छी तरीके से मैश कर लूँगी। अगर आपके पास मैशर हो तो आप उससे मैश कर लीजिए। मेरे पास नहीं है तो मैं इसकी कलछी की सहायता से ही इसको अच्छे तरीके से मैश करती रहूँगी। तो मैंने पहले भी नमक ऐड किया था तो मैं थोड़ा सा नमक ऐड और कर रही हूँ स्वाद के अनुसार। अब इसमें हम एक चम्मच pav bhaji मसाला और ऐड कर देंगे। आप चाहें तो एक साथ कर सकते हैं, मैं तो ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा ऐड कर रही हूँ बार बार। सब्ज़ी को अच्छी तरीके से हमें पकाना है ताकि जो हमारी सब्ज़ी का जो पानी वो अलग अलग ना जाए, सब्ज़ी एकदम अच्छी तरीके से हमारी पक जाए। तो देखिए अब मैंने एक चम्मच और pav bhaji मसाला ऐड किया है और अब इसमें मैं आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं कश्मीरी मिर्च से ही अच्छा कलर आ जाएगा, हमारी सब्ज़ी देखने में भी अच्छी लगेगी। तो कश्मीरी लाल मिर्च ही ऐड कर रही हूँ मैं और इन मसालों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे। तो आप लोग देख ही सकते हैं, कश्मीरी लाल मिर्च डालने के बाद जो हमारी सब्ज़ी का कलर है वो काफ़ी चेंज हो गया है। अब इसमें मैं आधा नींबू ऐड कर रही हूँ और नींबू का रस, क्योंकि हम पहले टमाटर भी ऐड कर चुके हैं तो ज़्यादा खट्टी नहीं करेंगे। और जिसको जैसा पसंद हो वो ऊपर से डाल के खा लेगा। तो मैंने सब्ज़ी हमारी जो बन गई है, अब इसमें मैंने कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दिया है और इसको भी अच्छी तरह से मिला लेंगे और हम सब्ज़ी को रख देंगे साइड में। तो अब हम एक तवा लेंगे, तवे पे थोड़ा सा बटर लगा के हम पाव को बीच से कट करके इस तरीके से सेक लेंगे अच्छी तरीके से दबाते हुए। अब इसमें मैं थोड़ी सी pav bhaji भाजी डाल देती हूँ। इससे क्या है, हमारे पाव और टेस्टी लगते हैं और इनको उलट पुलट के अच्छे से सेक लूँगी। तो हमारी जो pav bhaji है वो लगभग रेडी हो चुकी है। अगर आप लोगों को भी खाना है तो आप लोग भी ज़रूर आइए और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। घर पर ही बहुत ही टेस्टी pav bhaji बना करके तैयार करिए। आप मार्केट की pav bhaji भूल जाएँगे, घर पर भी बहुत अच्छी pav bhaji बन जाती है।
तो हमारी pav bhaji बिल्कुल रेडी है तो मैंने भी थाली लगा ली है। थोड़ी सी प्याज हम कट करके लेंगे और हरी मिर्च को भी मैंने बीच से कट करके ले लिया है और ले लिया है नींबू। और इसमें थोड़ा सा बटर डाल के इसको सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो हमारी pav bhaji रेडी है तो खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी थी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो thanks for watching and bye bye.